हर्याना में 5 अक्तूबर को मतदान होना है उससे पहले सभी राजनीतिक दल तेजी से चुनाव बरचार में जुटे हुए है हर्याना के मुख्यमंत्री नायव सिंग्सानी सोमवार को गुरुग्राम पहुचे जहां उन्होंने कहा कि हर्याना चुनाव में कॉंग्रेस का मध्य परदेश और 36 गड जैसा हाल होगा मुख्य मंत्री नाया सिंग सैनी ने कॉंग्रेस पर जमकर हमला बोलते हुए कहा कि पिछले 15-20 दिनों में कॉंग्रेस का कोई भी बड़ा नेता हरियाना आने को तेयार नहीं हुआ पिछले कुछ दिनों में यह सपस्ट हो गया है कि कॉंग्रेस का हाल भी मध्य परदेश और 36 गड़ जासा होने वाला है अब तो कॉंग्रेस के नेता भी यह मानने लगे हैं कॉंग्रेस आज असमंजस की स्थिती में है इस दोरान और क्या कुछ कहा नायव सिंग सैनी ने आप खुद ही सुननी जीए चंडीगड से हमारे एडिटर इंचीफ राजेंद्र भार्दवाज की रिपोर्ट भार घोचना पत्तर जारी करती है तो कभी उनके नेता उट पटांग व्यानवाजी कर रहे हैं कॉंग्रेस आज कन्फ्यूजन की स्थिती में है उसे समझ नहीं आ रहा कि उसे क्या करना चाहिए अब अचानक खबर आई है कि विदेशी धर्ति पर अरक्षन विरोधी व्या किया है इसलिए वो यहां आएं गोमें और अपना परेटन करें लेकिन कुछ स्वालों के जवाब हर्याना उनसे जरूर पूछेगा राहुल गांदी जी उसका जवाब अदे कर जाएं हर्याना का युवा पूछेगा कि हुड़ा के राज में खर्ची पर्ची पर वो पी क्यों रखे हैं हर्याना का दलित पूछेगा कि अरक्षन का विरोध करने के बाद वह किस मूँ से हर्याना आए हैं हर्याना का किसान पूछेगा कि किसान की जमीन लूट कर दामाजी को देने के बाद भी वह किस मूँ से किसानों की बात करते हैं हर्याना की माताएं बहन पूछेंगी हिमाचल महिलाओं से किये वादों पर दोखा देने के बाद वह हिमाचल क्यों नहीं जाते यह कुछ क्वेस्चन हमारे हैं जो हर्याना के लोग पूछना चाहते हैं मुझे यह वश्या राहूल गांदी इनका जबाब देखर के जाएंगे हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले